नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे कुट्टे को इंट्रावेनस इंजेक्शन लगा सकते हैं तो जब भी आप इंट्रावेनस इंजेक्शन लगाते हैं डॉग को तो हमेशा नई निडल और सिरिंज का ही इस्तेमाल करना चाहिए और intravenous हम लगाएंगे सिफेलिक वेन में जो की कुते की आगे वाली टांगों में जो वेन होती है उसे हम कहते हैं सिफेलिक वेन और सिफेलिक वेन में हम intravenous injection लगा सकते हैं लगाने से पहले आप डॉग को अच्छी तरह से उसकी restraining कर लें उसके मुझ को अच्छी तरह से बांद लें ताकि आपको किसी भी तरह को नुक्षा ना पहुंचा सके तो यहां पर गाइस देखिए जहां पे सिफेलिक वेन की site होती है यहां पे हमें सबसे पहले क्या करना है कि एक तो eraser से जितने भी बाल होते हैं सारे बालों को काटना है अच्छी तरह से यह देख सकते हैं आप वेन के चारो तरप से हमें बालों को काट लेना है और काटने के बाद वहां पर हम spirits या किसी भी antiseptic lotion से वहां पर हमें साफ करना होता है साफ करना होता है और intravenous लगाने के लिए यहां पर हम इसको fluid therapy दे रहे हैं और यहां पर guys लगाने के लिए हमेशा needle और syringe जो होती है वो बिल्कुल sterile होनी चाहिए पुरानी किसी भी needle का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं यहां पर आप cannula या 22 number की needle का इस्तेमाल कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह हमने vein को raise कर लिया है जो कि आपको उबर कर दिख रही है यह vein है और इसी vein के अंदर अब जो needle है उसको लगाएंगे तो कैसे लगाते हैं वो भी आपको पूरा practically यहां पे देखने को मिल जाएगा तो जैसा आप देख रहे हैं यह हम इसमें लगा रहे हैं जैसे हि हम इस cannula को लगा रहे हैं देख सकते हैं आप बिल्कुल सीधे से अमें धीरे धीरे कर के अंदर की ओर डालना है जैसे ही आप अंदर की ओर डालेंगे तो यह आप देख सकते हैं कि अभी जो blood है वो आ गया है तो फिर हम इसको जो IV set है उसके साथ जोड देंगे और जो fluid है उसको हम धीरे धीरे शुरू कर देंगे अब यहाँ पर dog अगर movement करता है तो यहाँ पर हम जो tape आती है इस tape को हम इस cannula के चारों तरफ से लगा लेंगे लगाने का मकसद यह है कि अगर यह movement भी करता है तो movement करने के बावजुद भी इसकी जो cannula है वो ना हिले और जो fluid हम इसको दे रहे है वो चलता रहे अगर यह हिल जाता है तो फिर subcut हो जाएगा जो की सही बात नहीं है तो guys इस तरह से जो dog होता है उसमें intravenous injection को दिया जाता है सिफैलिक vein में तो इस तरह से अगर आप एक practitioner है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और अगर आप घर में कोई किसान है इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप ऐसा घर में कुछ भी करने की कोशिश मत कीजिएगा और इसी के साथ ही अगर आप veterinary का कोई भी instrument खरीदना च और क्या यह case था इसके बारे में मैं आपको next वीडियो में बात करूँगा तो इसी तरह की practically वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस YouTube चैनल को subscribe करें इस वीडियो को like करें share